हेलो एवरीबॉडी, यह है class seventh science chapter number 3 का पार्ट नंबर 4 और इस पार्ट में हम स्टडी करने वाले हैं from cocoon to silk. Means cocoon से हमारी जो सिल्क प्राप्त होती है वह कैसे प्राप्त की जाती है उसके बारे में हम स्टडी करने वाले हैं। उससे पहले हम ऊपर एक बॉक्स देख लेते हैं। यहाँ पे कुछ एक्टिविटीज़ भी दी गई थी जो हमने नहीं पढ़ी थी, आप इनको अपने सेल्फ से पढ़ सकते हैं, इतनी इंपॉर्टेंट भी नहीं है, तो हम ये बॉक्स ज़रूर पढ़ लेते हैं। यहाँ पर in India women are significantly involved in various kinds of industries related to silk production. तो हमारे इंडिया में वुमेन जो है, लेडीज़ लोग हमारे, अ, सिल्क प्रोडक्शन से रिलेटेड जो इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पर रेशम उत्पादन किया जाता है बड़े पैमाने पर, उनमें बहुत महत्वपूर्ण तरीके से उसमें इन्वॉल्व हैं, शामिल हैं। These are rearing of silk, reeling of silk from cocoons and processing of raw silk into fabrics. हमारी जो ये उद्योग हैं इनके अंदर क्या किया जाता है, सिल्क वॉर्म की रियरिंग की जाती है, उन्हें पाला जाता है, सिल्क की री-, रीलिंग की जाती है, कोकून से जो सिल्क प्राप्त होता है उसकी रीलिंग की जाती है, जिसको हम अभी आगे पढ़ने वाले हैं। And processing of raw silk into fabrics, और जो हमारी कच्ची रेशम होती है, धागे होते हैं, उनसे कैसे कपड़े वस्त्र बनाए जाते हैं उनके बारे में भी, अ, ये जो इंडस्ट्रीज होती हैं इनमें वुमेन काफ़ी इसमें शामिल होती हैं और अपना योगदान इन इंडस्ट्रीज में देती हैं। By their enterprise they contribute to the nation's economy. इनके एंटरप्राइज से, एंटरप्राइज मीन्स उद्योग, इनका जो व्यापार है, धंधा है, इससे ये हमारे देश की इकोनॉमी में बहुत योगदान देती है, कंट्रीब्यूट करती है। China leads the world in silk production, और पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा जो सिल्क का प्रोडक्शन होता है वह चाइना में होता है। India also rank among the leading silk producing country, और भारत का भी जो विश्व की ज़्यादा उत्पादन करने वाली देश हैं सिल्क की, उनमें एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। देन हमारा नया टॉपिक शुरू होता है from cocoon to silk. Cocoon कैसे बनता है, हमने ये सिल्क मॉथ की लाइफ हिस्ट्री में पढ़ा था, और यदि आपने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप प्लीज़ उनको भी एक बार देख लें तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। For obtaining silk moths are reared and their cocoons are collected to get silk threads. Silk प्राप्त करने के लिए सिल्क मॉथ को रियर किया जाता है, उनको पाला जाता है और उनके कोकून्स को कलेक्ट किया जाता है सिल्क थ्रेड प्राप्त करने के लिए। Rearing silk worms, silk worm को पालना, है ना, उनको कैसे पाला जाता है, उनकी क्या विधियां हैं। A female silk moth lays hundreds of eggs at a time. जो फीमेल सिल्क मॉथ होती है, मादा कीड़ा होती है सिल्क मॉथ की, वह एक बार में सैकड़ों की संख्या में अंडे देती है। The eggs are stored carefully on strips of cloth और paper and sold to silk worm farmers. इन अंडों को स्टोर किया जाता है ये का-, कपड़े के छोटे-छोटे टुकड़ों पर, स्ट्रिप्स पर या पेपर के टुकड़ों पर इनको इकट्ठा किया जाता है, रखा जाता है, और जो सिल्क वॉर्म फार्मर्स होते हैं उनको बेच दिए जाते हैं। The farmers Keep eggs under hygiene conditions. वे फार्मर एग्स को बढ़िया अच्छी साफ सुथरी जगह पर रखते हैं and under suitable conditions of temperature and humidity. साथ में वे उनको एक अच्छा तापमान ना उपयुक्त तापमान और उपयुक्त आर्द्रता नमी भी प्रोवाइड कराते हैं ताकि उन अंडों से सिल्क मॉथ जल्दी से निकलें। The eggs are warmed to a suitable temperature for the larva to hatch from the eggs. तो एग्स को वार्म किया जाता है, गर्म किया जाता है ताकि उन अंडों में से लार्वा बाहर निकल कर आए। This is done when mulberry trees bear a fresh crop of leaves. और ऐसा उस समय किया जाता है जब हमारी शहतूत के जो पेड़ होते हैं मलबेरी ट्रीज, उनमें नई नई पत्तियां कोपलें आनी शुरू होती हैं। The larva called caterpillars और silk worms eat day and night and increase enormously in size. जो लार्वा होते हैं कैटरपिलर्स, जिनको हम पहले देख चुके हैं, पढ़ चुके हैं, इल्ली जैसे वो दिखाई देते हैं, है ना, जो फिर वो सिल्क वॉर्म में बदलते हैं, तो उन सिल्क वॉर्म को या कैटरपिलर्स जो होते हैं उनको वे पत्तियां खाने को दी जाती हैं, उन पेड़ों की पत्तियों पर छोड़ दिए जाते हैं और वे उन पत्तियों को डे ऑन नाइट खाते हैं और उससे उनकी जो साइज़ होती है वह काफ़ी बढ़ जाती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं डायग्राम में दिखाया गया है रियरिंग ऑफ सिल्क वॉर्म। ये एक मलबेरी का ट्री है, है ना। तो ये में देखिए आप ये वाले डायग्राम में यहाँ पर female silk worm moth with eggs, ये फीमेल वॉर्म है और यहाँ पर ये अंडे दे रही है सैकड़ों की संख्या में। फिर उनको अंडों को सूटेबल टाइम पर जब शहतूत में नई नई पत्तियाँ आती रहती है उस समय इन पर छोड़ा जाता है। तो larva caterpillar silk worm feeding on mulberry leaf. तो ये लार्वा जो होते हैं कैटरपिलर जो इल्ली जैसे हमें दिखाई देते हैं, है ना, इनका रंग रूप आकार सब भिन्न होता है। जो हमारी सिल्क मॉथ होती है वह दिखने में देखिए बिल्कुल अलग है, है ना, और कैटरपिलर बिल्कुल अलग है। तो ये एक लाइफ की स्टेज होती है इनमें जिसमें इनका रूप रंग आकार अलग होता है, जिसे हम कहते हैं लार्वा या कैटरपिलर। फिर ये बड़े होकर क्या बना लेते हैं, इनके आसपास एक खोल बना लेते हैं जिसे हम कहते हैं COCOON. COCOON के अंदर जो स्ट्रक्चर होता है वॉर्म का उसे हम क्या कहते हैं, प्यूपा। ठीक है, तो इस तरह से ये अपनी बॉडी को कन्वर्ट करता रहता है जिसे हम मेटामॉर्फोसिस कहते हैं और उसे हम आगे नेक्स्ट क्लास में पढ़ने वाले हैं। देन डिस्कवरी ऑफ सिल्क, रेशम की खोज कहाँ हुई, कैसे हुई? The exact time of discovery of silk is perhaps unknown. तो जब सिल्क की खोज हुई वह टाइम तो शायद किसी को पता नहीं है कि किस समय इसकी खोज हुई, क्योंकि यह बहुत पुराने समय से यूज में ली जा रही है। According to an old Chinese legend, the empress Si Leung Chi was asked by the emperor Huang Tai to find the cause of the damaged leaves of mulberry trees growing in their garden. तो ये कोई शासक था, वहाँ पर एम्परर था हुंग ती, जो कि अपनी जो वाइफ होती है उससे पूछता है कि उनके गार्डन में जो मलबेरी के ट्रीज उगे हुए हैं उनकी पत्तियों को कौन खा रहा है, उनको कौन डैमेज कर रहा है, वो कैसे डैमेज हो रही है ना। उसने देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा कि भाई ये पत्तियाँ धीरे धीरे कम हो रही हैं, इनको कोई कीड़ा खा रहा है।
The empress found wild worm eating up mulberry leaves. तो एम्प्रेस ने देखा कि उन मलबेरी लीव्स को, है ना, उसकी जो राजा की रानी थी, उन्होंने देखा कि मलबेरी की पत्तियों को सफ़ेद सफ़ेद वर्म्स, इल्ली टाइप कीड़े उनको खा रहे हैं। She also notice that they were spinning shiny cocoons around them. और वे क्या कर रहे हैं, अपनी बॉडी के आसपास शाइनी चमकदार कोकून्स भी अपनी बॉडी के आसपास बना रहे हैं, स्पिन कर रहे हैं। Accidentally a cocoon dropped into her cup of tea and a tangle of delicate threads is separated from the cocoon. तो एक्सीडेंटली दुर्घटनावश या कैसे भी करके उस एम्प्रेस की जो चाय का कप था उसके अंदर एक कोकून गिर जाता है और वह कोकून डेलिकेट थ्रेड्स में अलग अलग हो जाता है। उसके जो थ्रेड्स होते हैं, धागे बिल्कुल पतले, मुलायम, नरम रेशे होते हैं रेशम के, उनमें वह अलग अलग हो जाता है। Silk industry began in China and was kept a closely guarded secret for hundreds of years. तो इस तरह से उनको सिल्क के बारे में पता चला, उनको वे धागा रेशा अच्छा लगा और उससे उन्होंने सिल्क का उत्पादन करना शुरू किया। तो इस तरह से चाइना में सिल्क इंडस्ट्री शुरू हुई और उन्होंने उसको एक गार्डेड सीक्रेट के रूप में रखा, एक बंद जो सीक्रेट होती है गुप्त, उसके रूप में रखा। हंड्रेड्स ऑफ ईयर, कई हज़ारों सालों तक, सैकड़ों सालों तक उसको उन्होंने किसी को नहीं बताया कि वे सिल्क कैसे प्राप्त करते हैं। Later on traders and travellers introduce silk to other country. इसके बाद कई वर्षों के बाद जो ट्रेडर्स थे, व्यापारी थे और ट्रेवलर्स थे, यात्री थे, उन्होंने दूसरे कंट्रीज़ में भी सिल्क को इंट्रोड्यूस कराया, उसकी उनसे जान पहचान करवाई। The route they travel is still called the silk route. और जिस रास्ते से वे व्यापार करते थे और यात्रा करते थे उस रास्ते का नाम आज भी क्या है, सिल्क रूट है। चाइना के अंदर सिल्क रोड भी इसको कहा जाता है और इसके ऊपर मूवी भी बनी हुई है, silk road. The larva are kept in clean bamboo. तो वे जो लार्वा होते हैं ना, पहले अंडों को बेचा गया, फिर फार्मर्स ने उनको ख़रीदा, फिर शहतूत की पत्तियों पर उनको छोड़ा, अंडों में से लार्वा निकला कैटरपिलर। अब उनको क्या किया जाता है, लार्वा को क्लीन बम्बू में, क्लीन बम्बू की ट्रे होती है with freshly chopped mulberry leaves, उनके अंदर रखा जाता है और उनमें अच्छे से बारीक कटी हुई मलबेरी की नई पत्तियों को डाला जाता है। बैम्बू ट्रेज, जैसे हम बांस की, बांस को बीच, बीच में से आधा काट देंगे तो वह एक अच्छा ट्रे बन जाता है, तो उस बैम्बू ट्रे में उनको रखा जाता है, पाला जाता है। After 25 to 30 days the caterpillars stop eating and move to a tiny chamber of bamboo in the tray to spin cocoon. तो 25 से 30 दिन तक कैटरपिलर्स उसको खाती हैं मलबेरी लीव्स को। उसके बाद वे मलबेरी लीव्स को खाना बंद कर देती हैं और वे बेम्बू में एक छोटे से चैम्बर में चली जाती हैं जो उसी में बनाया गया होता है, और वहाँ पर वे क्या करती हैं, अपने कोकून्स को स्पिन करती हैं, अपनी बॉडी के आसपास कोकून स्पिन करती हैं। Small rakes or twigs may be provided in the trays to which cocoons get attached. और जो हमारी रैक्स होती हैं, बेम्बू की रैक्स होती हैं, उन्हीं के साथ कुछ ट्विग्स, टहनियाँ या फिर कुछ दूसरी रैक्स प्रोवाइड कर दी जाती हैं, उनके साथ जोड़ दी जाती हैं छोटे-छोटे <clears throat> जिनके अंदर वे कैटरपिलर्स जाकर कोकून को स्पिन कर सकते हैं। The caterpillars और silk worm spin the cocoon inside which develop the silk moth. Caterpillar और सिल्क वॉर्म जो होता है वह कोकून स्पिन करता है और उसके अंदर ही सिल्क मॉथ हमारा डेवलप होता है। देन प्रोसेसिंग सिल्क, सिल्क की प्रोसेसिंग। अब जब कोकून बन जाता है तो उससे रेशम कैसे प्राप्त की जाती है? A pile of cocoon is used for obtaining silk fibres. एक कोकून का बहुत बड़ा समूह, बहुत बड़ा झुंड जिसे हम कह सकते हैं, उससे उसको हम यूज करते हैं सिल्क फाइबर बनाने के लिए। The cocoons are kept under the sun और बॉइल्ड और एक्सपोज टू स्टीम। और इन कोकून्स को सन के अंदर रखा जाता है या उनको पानी में उबाला जाता है, गर्म पानी में उनको डाल दिया जाता है या फिर उनको भाप के सामने रखा जाता है। The silk fibres separate out. इस तरह से सिल्क फाइबर क्या होते हैं, गर्म पानी के संपर्क में आने से अलग-अलग होते हैं। The process of taking out threads from the cocoon for use as silk is called reeling the silk. है ना, तो हमारे यहाँ एक और इम्पोर्टेंट टर्म आ जाता है रीलिंग। रीलिंग का मतलब क्या होता है कि कोकून से सिल्क फाइबर्स को, सिल्क के धागों को, रेशों को अलग-अलग करना सिल्क प्राप्त करने के लिए REELING THE SILK कहा जाता है। Reeling is done in special machine. इसके अलावा रीलिंग को स्पेशल मशीन के द्वारा भी किया जाता है। Which unwind the threads और fibres of silk from the cocoon. जो कोकून में उलझे हुए धागे होते हैं, फाइबर्स होते हैं, उनको अनवाइंड करते हैं, अलग-अलग करते हैं या सुलझाते हैं। Silk fibres are then spun into silk threads. इसके बाद सिल्क फाइबर को सिल्क थ्रेड में स्पन किया जाता है, उनको गूंथा जाता है। Which are woven into silk cloth by weavers. उसके बाद उन सिल्क के धागों से सिल्क के कपड़े इत्यादि बनाए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर पहली कुछ पूछ रही है। पहली wants to know if the cotton thread and silk thread are spun and woven in the same manner. तो पहले पूछना चाह रही है कि कॉटन का जो धागा होता है वो सिल्क का धागा होता है, क्या उनको एक तरह से स्पन किया जाता है और बुना जाता है कपड़े बनाने के लिए? तो ये बिल्कुल सही है, धागा बनने के बाद दोनों को एक ही तरीके से उनके साड़ी कपड़े जो भी बनाना है वह हम बना सकते हैं। इसके बाद हमारी एक्सरसाइज आती है जिसको हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करने वाले हैं। तो आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नए आने वाले वीडियो तुरंत नोटिफिकेशन के द्वारा प्राप्त हो सकें। Okay, keep learning and keep watching. Thank you.